गुद मॉर्णिंग गुद मॉर्णिंग टू अल्ड़ सेंटर्स शुरू करें क्या आज का सेशन मस शुरू करें तो बच्चे लास्ट क्लास में जो कुछ भी अपनने पढ़ा था वहां से शुरू करते एक बाज रख क्विक रीकैप लेते और फिर शुरू कर देंगे कि सबसे पहले तो अपने किया था अकाउंटिंग साइकल जिसमें ट्रांजेक्शन के वाज वाउचर जर्नल ठीक है जर्नल लेजर ट्राइल अग्जस्टेंट एंट्री वगरह वगरह किया था एंदेट फिनांशियल स्टेट्मेंट नॉन फिनांशियल डिस्क्लोजर समें चीज को अच्छे से समझा था और इसको लेके अपन टैली तक पहुंचे थे ठीक है इसको लेके कहा तक पहुंचे थे टैली तक पहुंचे थे और टैली पे कैसे मतलब Automated Accounting in Financial Systems कैसे चलते चैप्टर नंबर 6 हमने शुरू किया था सबसे पहले वाउचर Documentary Evidence है कितने टाइट के होते हैं बहुत सारे टाइट के होते हैं debit note, credit note, sales, purchase, invoices जितने भी है Memorandum वगरा, inventory के, stock के, stock control के, ठीक है goods receipt के, quality control के, बहुत सारे voucher होते ठीक है statutory voucher होते है, inventory के होते, accounting के होते हैं ये सारी बाते हमने बड़े आराम से की थी last class में practically आपको काफी कुछ समझ में आया होगा और इन सब को deal करने के लिए हमने बात करे थी एक system को और उसको define किया था system is a set of rules that what executes the task assigned by the business processes with the help of कौन से business processes, business के बहुत सारे business processes जैसे accounting का, finance का, inventory का, HR का, payroll का बहुत सारे ऐसे processes आपके business के अंदर material handling का, material management का, inventory control का बहुत सारे process ऐसे run किये जाते हैं, किसी भी business organization के अंदर इन सब को, इन सब के processes को execute करने का काम system करता है और उसके लिए example लिये थे हमने go to goa on a holiday or anything और एक चीज़ discuss करने की कोशिश करी थी, कि ये man, machine, material, IT, tools and other resources के तो execute होता है और एक बात मैंने आपको बताई थी, कि process या system कौन सा बढ़ा है, तो आपने बताया था सर, दोनों depend करता है कि process कितना बढ़ा है और कितने system या sub-system उसमें लगाये जा रहे हैं या अगर process छोटा है, system बढ़ा हो सकता है, मैंने खा, banking का system है उसके अंदर बहुत सारे processes execute करते हैं, बट गोवा जाने के लिए मुझे जो fund की ज़रुद पड़ती है, उस process में banking का withdrawal, cash withdrawal का system मेरे लिए एक sub-system की तरह काम करता है, process बढ़ा था, system बहुत सारे चोटे-चोटे लगे ठीक है, यह साथ समझने की कोशिश करी, उपर वाले diagram को deal करने के लिए जो process हमने set किया, accounting and financial management का, उसको run करने के लिए हमारे पास accounting and finance का system है, जिसे हमने कहा कि यह ERP हो सकता है, यह कोई tally हो सकता है यह सा बाते हमने की थी, और फिर हमने देखा था कि जब हम tally की बात करते हैं, जब हम accounting के ऐसे aspect की बात करते हैं, तो यहाँ asset, liability, owner's equity, ऐसे अपन differentiate करते हैं, करते हैं क्या, बिलकुल, और यहाँ यहाँ दो ही type के leisure पाए जाते हैं, एक with debit balances, another with the credit balances, जो आपको बहुत clear है, और वो होते हैं, plus minus के basis पे decide, ठीक है, debit credit, ठीक है, asset plus minus क्या होगा, liability and owner's equity plus minus क्या होगा, retained earning का division कैसे करेंगे, revenue expenses and इन में करेंगे, यह सब चीजे हमने last class में discuss की थी, leisure, leisure के बारे में बात करी थी, और फिर एक journal entry पास करके भी देखा था, और उसके plus minus के यह, हमने क्या बराये थे, बताओ, leisure open किये थे, जब हमें tally के अंदर यह accounting entries पास करनी होगी, तो open plus minus के basis पे उनकी transaction close कर देंगे, साथी साथ मैंने आपको बहुत सारे leisure open करके भी दिखाये थे, दो type के data का difference बताया था, वो क्या था, master data and non-master data, कि master data किसे कहते, non-master data किसे कहते, याद है आपको, बताओ, master data क्या है, एक permanent data है, non-master transactions are non-master data, changeable data, permanent data, kब change हो सकता है, on an average change नहीं होता, लेकिन appropriate authority के authorization के बाद, वो change किया जा सकता है, ठीक है, इतनी बाते हमने last class में की थी, फिर, tally की बात करी थी, tally, जैसे ही हम tally के अंदर जाते हैं, वहाँ access control लगा होता है, access control लगा होता है, मतलब identification, authentication, authorization and accountability fix होती है, cryptographic rules से fix होती है, cryptography यहाँ role play करता है, ठीक है, ID password issue होते है, ठीक है, accountability बगरा, log report बगरा बनते हैं, सारी बाते की थी, access control कितने type के होते हैं, जराब two type के होते हैं, एक को rule based बोलते हैं, मतलब as per policy framework किया, तो rule based किया, role based किया, तो क्या करना है, मतलब need to know, need to do, आपको क्या जानना है, क्या जानने की जरूरत है, यह जानना, दो बाते मैं यहाँ आप explain कर रहा हूं, दो आपको छोटे-छोटे words दे रहा हूं, need to know and need to do, यही दो basis हैं, access control के, basis of access control, for example, need to know का example देता हूं, आप finance के, आप production के आदमी हो, आप production department में काम करते हो, आपका काम production के process related task को execute करना है, अगर आप मेरे से किसी का TDS की जानकारी मागना चाहते हो, या आप database में जाते हो, database को, Tally ने जो database बनाया, ERP ने जो बनाया, इस database में जाके आप access करना चाहते हो, statutory records को, या आप access करना चाहते हो, human resource department के records को, तो जरुत नहीं है न, आपको ये जानने की जरुत ही क्या है, need to know, अगर आपको जानना भी है, तो HR department के थुरू आपको जानकारी मागनी पड़ेगी, ठीक है, need to know basis, need to do basis, आपको करना क्या है, as per the rule, आपको जो task assigned हो, task assigned, किसको to the subject, कहा over the object, ठीक है, ये बाते हमें clear रखनी है, कि access control के दो major basis है, need to know, हर आदमी को हर एक चीज़ system के अंदर जानने की जरूरत नहीं है, अगर कोई inventory control का इंसान है, तो उसको time card, job card, batch card की information, payroll processing की information जानने की जरूरत नहीं है, ये भी data की security safeguarding का, assets safeguard करने का, एक important control है, ठीक है, access control है, need to do, बहुशे basis, आपने जो काम करना है, आपने accounting करनी है, 9 to 12, तो आपकी accounting करने की, का role, need to do, आपका clear है, और उस पे control भी लगा हुआ है, आप कुछ और नहीं कर सकते, as per the rule, आपको ये task assign किया गया, you need to do that, ठीक है, simple, ये दो छोटी-छोटी बाते आपको बताई, आगे इसका usage करेंगे, आओ बात करते हैं, आप software की, आप मुझे बताना बिल्कुल आगे बढ़ रहा हूँ, आप syllabus में आ रहा हूँ, book भी refer करते हैं, ठीक है, मुझे आप छोटी सी चीज बताना, tally, क्या है, आपको होगे सारे एक software है, बताना कैसा software है बच्छे, क्या करती है tally, accounting करती है, finance करती है, inventory control करती है, एक tally 9.1 ERP, क्या है ये version, ठीक है, financial and accounting का एक system है, means, इसको execute करने वाला एक software है, कैसा software है, application software है, कैसा software है, application software है, chapter number 3 में हमने पढ़ा था क्या, पढ़ा था information system component के अंदर application software, ये भी पढ़ा होगा कि ये application software, transaction processing system का part है, मतलब उसके हिस्से को transaction processing, जो हमारा horizon hierarchy के below level पे है, उसको execute करने के लिए बनाए, अब दो बाते, आप tally open करो, ठीक है, अभी मैं आपके सामने open कर पाऊ, टैली, ठीक है, ये टैली आ गया, आया क्या आपके screen पे भी, ठीक है, processing slow little bit, ठीक है, अभी मैं जिससे interact कर रहा हूँ, जो भी ये platform है, जिससे मैं interact कर रहा हूँ, क्या interact कर रहा हूँ, interaction कर रहा हूँ, किस साथ, टैली के साथ, open करने की कोशिश कर रहा हूँ, किस के उपर, इस screen के उपर, जो आपको भी दिख रहा है, ये क्या है, आप, बाते कर रहा है आप कोगे सर किसी से नहीं टैली से बात कर रहा है तो इस टैली के अंदर भी दो चीजे हैं ध्यान से सुनना जैसा कि आप थोड़ा बहुत जानते भी हो पहले हम डिसकस भी कर चुके हैं एक को मैं कहता हूं प्राइंड और दूसरे को मैं कहता हूं न j Vale circuits क्या है और ब्र जैसे कि रेस्टोरेंट में जाओ तो जो आपसे डीओं लेकर आपसे और लेने आता हे रहे correct तो नहीं आता विटर ना communicate करता है और front end एक user से भी communicate करता है उसी तरह से tally में जो ये वाली जगह है जिससे मैं interact करने की कोशिश कर रहा हूँ ठीक है या कोई भी website ले लो not only tally आप कोई website ले लो आप कोई flip card ले लो ठीक है flip card के इस dashboard से मैं communicate करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मैं user मेरे लिए चुल değ मेरे लिए front end is कि मैं इससे ये मेरी language समझता है मैं इसकी language समझता हूँ यह दिखाता है जैसा मैं देखना चाहता हो और जैसा मैं देखता हूँ उसी के हिसाब से मैं इससे request करता हूँ अब ये पीछे जाकर क्या करता है कौन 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 से software, कौन कौन से program, कौन से data structure, कौन से web server, कौन से application server, कौन से database server, क्या इसके पीछे या mail server इसके पीछे काम कर रहा है, वो मेरे लिए एक hidden aspect है, वो मेरे लिए known aspect नहीं है, तो बोले तो, किसी भी software के, किसी भी application software के, दो पार्ट होते, एक को अपन front end कहते हैं, एक को ठीक है, user interact करता है, किस के साथ, front end के साथ, ये क्या होता है, user friendly होता है, ये और क्या होता है, ये presentation भी देता है, इसकी language कैसी होती है, आज पर users language होती है, language कैसी होती है, जो users के साथ communicate कर पाए, communication की language, English में समझता हूँ, ये मेरी language में बात करता है, ठीक है, अब further, front end किस के साथ communicate करता है, back end के साथ करता है, communicates with, back end, back end को बताया, कि front end को, इस user को क्या चाहिए, front end पे इसने request करी है, sales report की, किस की report की, sales report की, अब टैली का back end क्या करेगा, sales report, वो पुछेगा कब कब का, वो बोलेगा, 18, 19 के sales report का, उसने demand किया है, ये front end जाके इस back end को बताएगा, back end में हो सकता है, कोई database हो, database server हो, कोई database management system software हो, या इसके अलावा, कोई web server हो, जहाँ पे कुछ stored हो, या कोई web application का web server हो, या कोई email server हो, हम एक बार कोई mail अपने पास से, अपने desktop से, अपने mail ID पे जाके, Google पे जाके mail भेज देते है, वो हमारे दोस्त को deliver हो जाता है, क्या हमने देखा कि वो कहा गया, कैसे गया, किस पे store हुआ, कहा से कहा, download हुआ, हमें उसकी पीछे का पता नहीं होता, अब यह क्या करता है, front end communicate करता है, किस के साथ, back end के साथ, और इसको बोलता है, वह यह report दे, report, मतलब, front end, back end, एक दूसरे को understanding होती है, यह एक दूसरे की language में बात कर सकते है, user नहीं बात कर सकता, लेकिन front end, back end के साथ, उससे understanding होती है, और technical language में बात कर सकता है, क्या, अब back end क्या करेगा, back end will generate report, and share with front end, right, किस के साथ share करेगा, front end के साथ, a front end will do what, now front end will share with the user, fe will share with the user, over client, agreed, ठीक है, front end ने front end को दिया, front end ने user को दिया, user के साथ यह report, share हो गई, एक बार पहले आप यह note कर लो, then we'll talk more about this, पहले एक बार आप यह note करो, front end, back end का relationship, जरह छोटे में, short में, then we'll discuss more, ठीक है, नोटेड, बहुते सिंपल बात है, इसमें कोई ऐसी तोप बात नहीं थी, कोई ऐसा मैंने धमाकेदार, ऐसी कोई बहुत, जबरजस्त, कोई जहरणा बात नहीं करती, जिसमें कोई मुश्किल होने वाली है, चलो, इतना सा था, यह बहुत यह आसान बात थी, अब जरह दो तीन example, आपको practical example कराता हूँ, ठीक है, आओ, देखो, एक site है, one, extel, bulk sms.in, मैं यहाँ पर bulk sms भेजा करता हूँ, ठीक है, यह मेरा login, rd password, access है, मैं यहाँ पर गया, मैं जिससे interact कर रहा हूँ, यह क्या है, जो आपकी screen पर दिख रहा है, यह presentation layer है, यही front end है, है न, बिल्कुल सही बात, आओ, जरा, इक बार इसको full देखो, आप, with more clarity, यह आपका front end है, अभी मैं इसको कहता हूँ, ध्याल से देखना, MIS report, देखो, यहाँ पहना MIS report, मैं कहता हूँ, मैं इस report generate कर, लेकिन मैंने किससे communicate किया, जरा बोलना, मेरी भाषा को कौन समझ पा रहा, मेरी language को यह front end समझ रहा है, ठीक है, यह देखो, इसने generate करके दे दिया, January 2019 का report, January 2019 का report, ठीक है, अभी यह कैसे report करके दिया, चलो, मैं इससे कोई और मांगता हूँ, मैं इससे November का मांगता हूँ, और मैंने यहाँ पर submit कर दिया, अभी यह मुझे दुबारा एक fresh report generate करके देगा, ठीक है, अभी इस report में कुछ भी नहीं है, कुछ भी मैंने किया ही नहीं, कोई activity नहीं है, जिरो है, December का मांगता हूँ, देखो, December में कुछ किया हूँ, यह processing कर रहा है हमारी report को, December 2019, बिल्कुल blank है, सोरी, मैं गलत जा रहा हूँ, 18, December 19 तो भी आया है नहीं, ठीक है, 18, submit किया मैंने, कोई भी ऐसी activity December 18 में नहीं हुई है, चलो November 18 दुबारा से देखता हूँ, submit करता हूँ, यह यह देखो जी, अब आपके सामने यह report आ गई, अब इस report पर दिखा रहा है, कब कब मैंने कौन कौन से date पर क्या क्या activity करी है, 6 को करी है, फिर यह 12, 4, 9, 0 की activity करी है, फिर 8, 4, 1, 3 है, टोटल, जो भी है, 49, 5, 27 executions मैंने यहाँ पर किये है, SMS के executions किये है अपने portal से, अब यह report जो मेरे को generate होके आई, यह front end ने बात किया किस के साथ, बहुत ही simple है, front end ने बात किया किस के साथ, back end के साथ, उसने यह report generate करी, और अपने इस website पर लाके हमारे सामने रख दिया, this was done by the back end, आओ इसकी थोड़ी सी theory करते है, and rest will discuss more, ठीक है, यह है front end, back end का relationship, और यह है इसकी usability, और क्या फाइदा है, क्या इससे speed बढ़ती है, मालनों, front end, back end, दोनों same ही हो, जिससे तुम communicate कर रहे हो, तो face to face class जैसा हो, front end भी वही है, back end भी वही है, कुछ भी पीछे से कोई server, कुछ भी काम करी नहीं रहा हो, क्या speed same होगी, या कुछ difference होगा, मेरे हिसाब से कुछ difference होगा, ठीक है, work का division होता है, resources के बीच में, तो काम fast speed से होता है, ठीक है, आओ कि front end and back end company ने, software बनाने वालों ने, अलग-अलग क्यू रखा, इसके क्या basis हो सकते हैं, तो आज का पहला concept में ले रहा हो, बहुत ही simple, यही हम कर रहे थे, front end, back end, page number 158 पे आजाओ, आपलो, फटा-फटा ओपन कर लो, दो minute लगाएंगे, and then we'll move to another concept, front end, it is part of overall software, it is part of overall software, which actually interacts with the user, who is using the software, telly, for example, or any application, back end, it is a part of overall software, which does not directly interact with the user, but interact with the front end only, आपने कर लिया, clear, ठीक है, user front end से, front end back end से, फिर back end front end से, फिर back end front end से, और front end user से, simple बात है है, if a user wants to have some information from the system, user will interact with the front end, front end to generate the report, यही बात मैने करी थी, front end will receive the instruction from user, and pass it on to the back end, टीक है, वो back end को देगा, back end will process data, generate report, send to the front end, front end will now display the information to the user, on the presentation layer, on P, बिल्कुर, यही बात कई बच्चों ने अभी query करी थी मेरे से, कल नहीं एक दिन पहले, कि सर यह जो अपना presentation, application, ब्राउजर को, वो कह रहे थे कि, ब्राउजर हमारा, यह front end क्यों, यह हमारा application server पे क्यों नहीं है, यह हमारा, presentation layer क्यों है, बड़े simple सी बात है, आप ब्राउजर खोलते हो, यह लो, open किया, इसी पे तो मैं कोई भी web application, या कोई cloud application, कोई भी web या cloud इस पे मैं use कर सकता हूँ, ठीक है, इसके बगएर मैं presentation मेरे को दिखेगी कहा, यह तो मेरे ही system पे और installed है मेरे system पे, देखो कितने सारे browser कर रखे हैं मैं install, base में देखो आप, ठीक है, एक यह है, एक opera है, एक firefox है, इतने सारे मैंने कर रखे हैं, ठीक है, तो यह सबसे अलग-अलग चीज़े मैं access कर रहा हूँ, यह हमारे system पे installed है, ठीक है, चलो, नीचे आओ, next, एक छोटा सा question आ सकता है, इस important के लिए मैं इसको कह सकता हूँ, इस attempt के लिए very very hot, why separate front end and back end software, why not only one, एक ही क्यों है, तो सब से पहले इसके लिए एक code ले लो मेरे से, बाद में बात करते हैं, USP of domain language, ठीक है, ठीक लिखा, मैं लिखा, USP of domain language, यू बोले तो user experience, one, S बोले तो, simple सी बात है, speed बढ़ जाती है, 3 बोले तो, हमारी presentation बहतर हो जाती है, domain expertise होती है, किसके पास, front end की front end के पास, back end की, back end के पास, 4, and language, यह उस language में बात करता है, जिसे, जैसे कि front end user से interact करता है, तो simple language में बात करता है, हमारी English या जो भी language आपने opt करिये, और जब front end, back end से, और back end, front set से communicate करता है, तो वो कैसी language है, technical language में, machine language में बात करता है, अपने system softwares की जो languages हैं, उसमें बात करता है, अपने codes में बात करता है, अपने commands के format में बात करता है, ठीक है, तो 5, तो यह 5 reasons हैं, जिसकी वज़ा से यह दोनों separate हैं, एक-एक करके पढ़ते हैं, सबसे पहले, domain expertise, domain आप underline कर लें, मतलब specialization, ध्यान से सुनो, front end software is meant for handling requests from users, क्यों बनाए, request from users को handle करने के लिए, back end software is meant for storing and handling the data, हमने कहाँ यह database है, यह database management system नाम का software यहाँ काम कर रहा है, यह handle करने का काम back end पे है, front end के कुछ जिम्मेदारी नहीं है, दोनों की अलग-अलग expertise है, एक कहीं न कहीं, front end कहीं न कहीं, customer relationship management, यह user handling का का काम कर रहा है, CRM, communication का काम कर रहा है, front end मतलब आपके user के साथ, और back end क्या कर रहा है, एक तरह से वो kitchen है, second, presentation layer, front end software interacting with the user is meant for presenting information, symbol and next, in a proper format, different color, bold italic, वो मैंने सीधा-सीधा आपको कह दिया, GUI, graphic user interface, बस इस से ज्यादा कोई बात करनी नहीं, close, tab menu के थूँ यहां काम हो रहा है, back end software is not meant for it, it cannot be expected also, क्योंकि यह presentation का काम नहीं करता, इसका काम presentation का ही नहीं, यह तो बस data reports forward करता है, front end को, तो presentation, दूसरा reason है, third is user experience, CRM मैं भी बात ही कर रहा था, front end software should guide the user to the desired report or features, front end software handles process data and not raw data, लेकिन back end क्या handle करता है, raw data को handle करता है, उसका काम है organize करना, maintain करना, पूरा जो database management system सारा का सारा काम करता है, back end वो काम करता है, user interface of back end, front end software needs to be intuitive, minimum use of help should be sought by the user, वो आपके हिसाब से बनाया जाता है, user friendly होता है, अगर एक line में बोले तो, user friendly होता है, जितना कम से कम command के साथ, आपका काम execute किया जा सके, ऐसा होता है, so user experience को बहतर बनाता है, एक तरह से customer relationship management का काम करता है, speed को ध्यान में रखके, हमने front end and back end अलग अलग बनाए, हम यही logic लगा रहे थे न, work division किया, कैसे, front end का काम front end को दे दिया, कि तुम भई customer को समालो, user को समालो, उसके साथ interact करो, presentation का काम करो, उसकी language में communicate करो, और back end ने कहा, मैं raw data को handle करूँगा, work division हो गया, किसकी smith की philosophy, taylor की philosophy, ford की philosophy लग गई, ठीक है, so obviously, जब division of work होगा, तो domain expertise इसका अलग होगा, इसका अलग होगा, speed of data transformation, data transformation processing, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, next, language, front end किस language में बात करता है, अभी आपन बात कर रहे थे, front end बात करता है user की language में, जो user को समझ में आता है, back end किस language में बात करता है, technical language में, जो layman नहीं समझ सकता, तो कौन समझेगा, front end को वो चीज़ समझ में आती है, हो गया, ठीक है, ये बात हुई, किसी भी application software के अंदर, front end या back end क्यों होते, हमारे accounting and financial system के अंदर भी, front end या back end होते, एक छोटा से example और आपको दिया था, बहुत पहले, अपने dashboard का example दिया था, और बोला था, जब मैं इस dashboard से interact करता हूं, ज़रा ध्यान से सुनना, ज़रा एक sequence बना रहा हूं मैं आपके सामने, आपने इसमें जबाब देना है, और इसी से mcq भी बन जाते हैं, कोई पता नहीं चलता कई बार, ठीक है, मैं एक user हूं, किसका ध्यान से सुनना, मैं user हूं flip card का, तो मैं क्या करता हूं, flip card की website पे जाता हूं, flip card कहां पे है, किसी web server पे है, ठीक है, इसके आगे, पीछे बहुत सारे लोग, इसके और पीछे काम कर रहे हैं, वो कौन से हैं, जैसे seller है, जैसे e-cart है, ठीक है, जैसे की warehouse है, और इन सब के पास क्या है, इन सब के पास एक dashboard है, ध्यान से सुनते जाना बस मेरी बात को, ठीक है, इन सब के पास क्या है, एक dashboard है, ये dashboard क्या कर रहे है, रियल टाइम में ये क्या कर रहे है, ये भी बहुत सारे updates कर रहे हैं, जैसे कि मैं अपने इस पे जाता हू, तो मैं इस पे अपडेट करता हूँ, यहाँ update करने वाला कोई तो होगा, कोई person होगा यहां भी कोई user होगा ध्यान से सुनना पीछे वाला user जो इन dashboard से या तो seller होगा या e-card का कोई person होगा या warehouse का कोई person होगा जो इससे interact करता होगा ultimately जो कुछ भी हम यहां करते हैं यह भी कहा जाता है यह भी हमारे web server पर ही जाता है मतलब यहां अगर मैं कुछ भी कर रहा हूं तो वह effect कहा दिखा रहा है आपकी वेब server होते हुए आपके इस website पे effect दिखा रहा है और इन सब का backup कहा है बोलो भी ध्यान से database सर्वर पे हैं अब ध्यान से सुनना अब इस sequence में यह front end back end बताना है आप आपने बताना है इस user के लिए flip card front end है की नहीं है है जी बिल्कुल सही बात इस user के लिए web server and database server क्या है तो आप कहोगे sir यह तो इनके लिए backend है है या नहीं है फिर अब मैं दूसरे तरफ से आता हूँ अच्छा इस user के लिए यह seller के dashboard front end है या backend है तो आप कहोगे sir backend है क्योंकि यह हमें पता ही नहीं कि पीछे से क्या क्या हो रहा है मतलब यहां से पीछे जो कुछ भी था यहां से पीछे जो कुछ भी था यह सारा का सारा backend था किसके लिए इस user के लिए अब जब मैं reverse order में बात करता हूँ और यहां से शुरू करता हूँ अब बताओ इस वाले user के लिए मेरे लिए जब मैं इस पे upload करता हूँ या किसी listing में कोई change करता हूँ यह रही इसका मैं थोड़ा सा edit listing कर देता हूँ अभी मैं किस से interact कर रहा हूँ इस dashboard से तो मैं user हो गया इसका यह मेरी language में बात कर रहा है जैसा मैं सुनना चाहता हूँ ठीक है यह 1590 था ठीक है इसको मैं change कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ 95 हो गया क्या 1595 हो गया क्या चलो इसको मैं save कर देता हूँ मैंने कहा save किया मैंने तो यहां save किया यह लो submit कर दिया मैंने इस वाले dashboard पर यह submit कर दिया और इसने मुझे दिखा भी दिया updated listing हो गई लिस्टिंग अपडेट हो गई ठीक है अब मैं चलता हूँ जरा इसको फिलिप कार्ट पर वापस देखता हूँ अब बैक टू डाश बोड देखना जरा 5090 हुआ क्या 5090 यह अभी इफेक्ट देखता हूँ website पर क्या इफेक्ट वाइए देखो 1595 हो गया क्या real time में हो गया यहां पर exchange मतलब क्या हुआ मतलब हुआ इसके बैकेंड ने काम किया मुझे तो नहीं दिखाई दिया कि कैसे काम हो रहा था बट अल्टिमेटली जहां मुझे डिस्प्ले करना था जहां मैंने जो चेंज करने थे 5090 से 95 किया और वो यहां पर आ गया बात हुई कुछ यहां पर है जितना कुछ यहां पर है यह इस यूजर के लिए भी बैकेंड है ठीक है तो इस तरह से यह पूरा फ्रेंटेंड बैकेंड काम करता है अब मैं यहां से आगे बढ़ूंगा उससे पहले आप प्लीज नोटिंग कर लें कि आपकी नोटिंग यह रहे गई ह को अंड़ ई हम अब माइज का जरले दो है एंग हम कि रह रहे जारीं जबागाई और को रहे तो जिए कर दो अग्म आपिंग frightened चलो जो वापस बैक to the point, back to the basics, अब एक छोटा सा concept आपको कराने वाला हूँ, फिर मैं और बात करूँगा, application software, definition बताने की जरुरत है, यह आप बताओगे मुझे, chapter 3 में जैसे भी किया था, कितने type के होते हैं, यह भी मैंने आपको बताया हुआ है, मैं दुबारा से बता रहा हूँ, चुकि इस chapter में है, as this is here, I am again discussing about this, right, so we have already talked about this application software, बताओ आप कितने type के होते हैं, बोलना, installed application, installed application, web application, और cloud application, मैं इस इस drawboard pdf पे लिख रहा हूँ, किस पे लिख रहा हूँ, drawboard pdf पे लिख रहा हूँ, बताना मैं internet के थुरू लिख रहा हूँ, या किसी cloud के थुरू लिख रहा हूँ, किसी cloud की services का इस्तेमाल कर रहा हूँ, या सीधा मेरे system में install है, मतला मेरे hardware पे, मेरे device पे, मेरे infrastructure पे, installed है, समझ में आई बात, MS office आप कहीं और use करते हो, या आपके system में होता है MS office, chrome आप कहां use करते हो, बड़ी simple सी बात है, ये सारी चीज़े क्या है, installed है, जैसे MS office, जैसे मैंने कहा tally अभी जो मैं use कर रहा था, तो internet की जरूरत थी, क्या मेरे को, नहीं थी, tally 9.0 ERP वाला, कैसा था, हमारे use पे installed है, कोई ERP का software है, मालो, sap है, ये क्या है, installed है, implemented है, ये मुझे कहीं online अभी जाने की जरूरत नहीं है, जब जाने की जरूरत पड़ेगी इनके versions में, तो आगे बात करेंगे, कोई भी software, मेरा VLC player, बताना जरा, installed है, ये देखो सारे एक लाइन से नीचे, drop down menu में देखो, नीचे देखो bottom पे, सारे जो भी installed applications है, मेरे यहाँ पे लगे हुए, ठीक है, इसके अलावा कुछ यहाँ देखो, यहाँ भी बड़े सारे installed है, ये camera है, calculator है, सब कुछ यही पे है, any desk, सब मैंने install करके रखा हुआ है, आप Acrobat Reader है, सब कुछ, मैंने install करके, इतना सारा MS Office, PowerPoint वगरा, ये सब installed application है, और ये कहा होते हैं, user के machine पे होते हैं, किस पे होते हैं, installed at, चोटी-चोटी बाते हैं, मैं आपको technically बता रहा हूँ बस, हम discuss बहुत बार कर चुके इस चीज को, installed at users machine, चीक है, अभी बताना इसकी speed अच्छी होगी, बिलकुल होगी, internet की जरुरत नहीं है, downtime नहीं होगा, limitations भी होगी कुछ इसकी, बताओ ना, क्या-क्या limitation होगी, limitation यह होगी, कि साब अगर एक बार office बन, वो device नहीं है, जहां वो installed है, location free अपन काम नहीं कर सकते, जब तक handheld device नहीं है, जब तक इस application को location free होके, कहीं भी कभी इस्तमाल नहीं कर सकते, क्योंकि installed एक machine पे है, कुछ benefits भी है, कुछ advantages भी है, ठीक है, चलो, एक तो बात यह होगी, दूसरी बात, जड़ा मैं दूसरे application पर आता हूँ, यह बहुत ही simple था, ठीक है, web application, बताओ, web application क्या है, जैसा कि नाम से ही आपको लग रहा है, कि किसी website की बात की जा रही है, कोई भी website ले लो, web application है, क्या flipkart web application है, क्या onextel एक web application है, क्या, यहाँ पर मैं जब बोलता हूँ, www.web.whatsapp.com, क्या बोला मैंने, www.whatsapp.com, देखो ध्यान से, क्या आप इसको बोल सकते हो, कि यह एक web application है, जब मैं किसी browser के थुरू, कैसे, सुनना ध्यान से, website पे जाता हूँ, मतलब इसके लिए दो चीजे होनी चाहिए, एक तो internet होना चाहिए, बहुत ही simple simple बाते हैं, इसको कोई लंबा चोड़ा हिसाब नहीं है, तो इसलिए मैं ज़्यादा इसको खीच नहीं रहा हूँ, बहुत बात कर चुके हैं, बहुत advanced बाते हैं अपन क्लास में कर चुके, internet का होना जरूरी है, चुकि technically लिखना होता है, इसलिए मैं discuss कर रहा हूँ, internet का होना जरूरी है, एक web, browser का होना जरूरी है, क्योंकि जब तक मैं ये firefox या ये chrome नहीं खोलूँगा, मैं ये click कहा करूँगा, अब ये www.flipcart.com मैं clicking कैसे करूँगा, जब तक मेरे पास वो browser नहीं होगा, ये दो चीजों का होना जरूरी है, जब हम online application यूज करते हैं, वेb application कहलाता है, कहां रहता है, इसका घर कहा है, बताओ, ये कहां रहता है, इसका house कहा है, किसी web server पे होता है, ठीक है, एक calculator है, एक calculator है, कौन सा calculator, जो हमारे पास होता है, जो मेरे इस system में भी installed है, ध्यान से देखना, खुल जा रहे, ये देखो, ये calculator, ये मेरे system पे भी installed है, कहां installed है मेरे system पर यह क्या installed application है मेरे इस computer पर यही वाला Google पर आना देखना Google पर भी एक होता है ठीक है क्या बहुत है उसको Google Calculator यह देखो यह आ गया अब यह वाला क्या है यह Google पर है कहां पर है Google पर है वेब application है अब बताओ internet की जरौती ब्राउजर की इंटर इसको यह मैंने all जस सर्च मारा Google पर आए Google पर ऑल लाइन है अब कर लो 125 जमा पच्छिस सो दिस वान फिप्टी दिस हाओ वेब application works so two type के application होगे मैंने आपको explain कर दिए अभी मैं एक चीज़ और चाहता हूँ Google बाबा मेरे को ना एक calculator होता है six sigma का नाम सुना है आपने एक six sigma calculator होता है क्या होता हम six sigma निकालते six sigma का नाम six sigma ही क्यों है सुना है आपने कहीं वैसे मैं आपको पढ़ाऊंगा SM के अंदर फिर भी आपको बताना चाहता हूँ सुनो ध्यान से six sigma क्या है एक strategy है या process improvement की एक modern technique है process की improvement की मतलब इसमें बात की जाते हैं कि हम defect को कैसे reduce करे किसके defect को बस ऐसे ही समझना अब जितना बता रहा हूँ मालों यह spectacles बनाने या यह pen बनाना है तो यह pen में हम जब भी बनाते तो defects कुछ होते कुछ damages होते कुछ defects होते defect क्या होते है जो standard की quality को match नहीं करते है वो defect है जो set standard के equivalent नहीं है जो हमने standard minus actual किया जो variance आया वो defect है अगर minus में हो तो adverse है तो वो defect है बड़ी simple सी बात है यह defect है six sigma की philosophy कहती है Motorola ने दी Motorola ने दी 1986 में दी और इसकी philosophy है 3.4 DPMO मतलब full form होता है 3.4 defects per million opportunity तो क्या होता है इसका standard deviation calculate किया जाता है जब हमने 3.4 defect किया एक 10 लाक इस product को 10 लाक product बनाया spend को 10 lakhs time बनाया 10 lakh product produce किया और 3.4 defect पे जाके रोक दिया उतने ही defect पे 10 लाक बिसे मतलब हमने six sigma के उस level को achieve किया जो Motorola ने recommend किया एक बार में possible नहीं है यह continuous event है लगातार चलने वाला यह प्रक्रिया है तब जाके भी achieve this level of excellence right that is called six sigma. So generally organization धीरे धीरे इस level को achieve करने की तरह बढ़ती है six sigma philosophy कहते है strategy भी है process improvement की एक technique है तो उसी पे 3.4 का जब हमने process sigma निकाला 3.4 defect का जब process sigma निकाला तो जो हमें मिला वो मिला उसका जो sigma मिला वो six इसी पे नाम इसका six sigma पड़ा ठीक है कैसे निकला तो इसकी एक calculator होता है अब यह हम statistical technique से calculate करो बैठके घर पर लगे रहो ठीक है six sigma अच्छा standard deviation निकाला यह निकाला ठीक है अब पता चला हां जी six ही आया ठीक है दूसरी तरह हमारे मैं पास web applications है six sigma एक calculator आता है प्रोसेस सिग्मा calculator यह देखो मैं आपके सामने क्लिक कर रहा हूं बस आपका जो भी डिफेक्ट है ना इस calculator पर लेगा के सेट कर दो ठीक है इस calculator पर लाके सेट कर दो वह आपको सिग्मा की value बता देगा यहां क्या opportunity कितनी है 10 lakhs है इतना product यह वाला बनाए डिफेक्ट किता है 3.4 ठीक है अब इसको calculate करते यह देखो क्या निकला result इधर आ गए field below is show the result of your process क्या DPM 3.4 डिफेक्ट 0% डिफेक्ट कहा इसको efficiency 99.99996667 कह सकते हो तो वह 100% के बराबर ही yield आया process sigma 6 इसी रेज का नाम 6 सिग्मा पड़ा अब यह calculator कहां पर है online है ठीक है यह simple सी philosophy आपको बताई 6 सिग्मा का नाम 6 सिग्मा क्यों पड़ा अच्छा उसको चेक करने के लिए हमने calculator का इस्तेमाल किया अभी मेरे डिफेक्ट मालो मैं बनाता हो मैं बनाता हो कोई product और क्या है ना मैं जब बनाता हो तो मेरे defects बहुत ज़्यादा होते मालो मैंने defect कर दिया 52 कोई बात नहीं कर दिया 3.4 की जगा 52 अब मैं calculate करता हो देखो इसने क्या कहा DPMO defects per million opportunity 52 सही है defect का percentage दिया 0.01 yield दिया 99.99% process sigma कितना निकला 5.38 क्या मैंने सिक सिगमा आची किया नहीं किया ठीक यह calculator है बड़े सिंपल सी बात है इसमें कुछ भी इतना हाई-फाई कुछ भी इतना लंबा चोड़ा नहीं है बहुत अच्छी बात है तो यह क्या था वेब application है यह क्या है वेब application है जितने वी website से आप e-commerce करते हो आप किसी website वेब application है आप इस्तवाल कर रहे हो बहुत अच्छी बात यहाँ दो चीजे मेरे को आपको बतानी है बताना ध्यान से यह हमारे इंफ्रास्ट्रॉक्चर पर इंस्टॉल्ड है बोलो क्या यह हमारे device इंस्टॉल्ड है वेब application नहीं किसके इंस्टॉल्ड है इसका घर कहा है वेब server पर है कहां पर है वेब server पर हमारे पर नहीं है कुछ भी हमारे इंटरनेट चाहिए चाहिए ऑल लाइन है ऑल लाइन है हम पर लोड है नहीं है security है आप कहोगे risk है क्योंकि online है तो risk ज्यादा हो होगा चुटी-चुटी बाते आप से पूछ रहा हूं आप बता हो ठीक है अच्छा speed processing की ज्यादा वेब पे होगी कि installed पे होगी इस्टॉल्ड पे ज्यादा होगी वेब पे मालो internet slow चल रहे तो slow हो जाएगा वो तो हम दूसरे पर dependent है ना उस application के लिए किस पर dependent है उसके web server प तो अपनी तो लग दी इस case में ऐसा नहीं होगा ठीक है installed के case में ऐसा नहीं होगा डिफरेंसे अभी पढ़ेंगे तब तक तीसरा भी एप करते तीसरा भी application करते जिसे हम बोलते cloud application बस मैंने कुछ कहना ही नहीं है बस इतना कहना है इन दोनों को जोड़ा तो live जहिंगा ला बनाया मतलब cloud application is a hybrid hybrid application ठीक है बहुत लंबा चोड़ा मामला नहीं है यहाँ पे जरूर नाम से ही लग रहा है यहाँ पे कोई न कोई भाई सब CSP होगा cloud service provider होगा या कोई ESP होगा जो service provider होगा उसका application होगा हम use कर रहे होगे फार एक्जामपल आप पता हो Facebook यूज़ करते होगा सब करते अब ही कर देते सर्फ www.facebook.com यह क्या किया मैंने web application यूज़ किया या cloud application यूज़ किया सर यह ना पक्का पका web application यूज़ किया है क्या यूज़ किया है चेल यहां पे एक इसका अफ मेरे सिस्टम में इंस्टॉल्ड है। फेसबुक नहीं feedback है चल कोई बात दूसरा देखते हैं वह होगा Instagram यह Instagram installed है अभी Instagram के लिए क्या किया मैंने www.instagram.com पे मैं नहीं गया मैंने क्या किया मैंने सीधा-सीधा Instagram क्लिक कर दिया क्या कर दिया इसका एक application यहाँ पे मेरे पास install था कहा install था मेरे system पे install था मेरे system पे install था इसको भी net चाहिए इसको भी एक वैसा ही app का browser चाहिए फिर यह चलेगा इसको अपन cloud application कहते है जो cloud जैसे की और example देता हूँ आप देखो mobile apps एक तो आप desktop mode में जाते हो और जाके www.type करते हो और दूसरा app download करके रखते हो सीधा app को click करते हो और जो कुछ भी करना है उसके कर देते हो जो हो का जो हो एक accounting software है उसने आपको कहा कि भही साब आप मेरा use कर लो आप उसको ले लो आप उस पे जो कुछ भी accounting करनी ह आप कर लो बाद में जब upload करने की बारी आएगी and download करने की बारी आएगी क्या upload and download तब आपको जरूरत पड़ेगी internet की otherwise आप सारी activity locally offline कर सकते हो लेकिन जब upload या download करने की बात होगी तो आपको internet की जरूरत पड़ेगी तभी इसको कहा hybrid application है मतलब storage इसकी कहा होगी system पर होगी किसकी एप की data store कहा हो सकता है cloud के server पर हो सकता है एक और चोटा सा example देखांपल ध्यान से सुनना difference create कर रहा हो web में और इसमें ठीक है एक होता है MS office 365 professional एक तो MS office है कहा पर installed है आपके इस computer पर installed है आप उस computer पर यूज कर रहा है word excel powerpoint अब मैं चाहता हूं कि मेरा word excel powerpoint ऐसा हो जो मैं बना तो लूँ अपने system पे बना के ऐसा version हो जो जाके कहीं पर upload हो जाए और ये वाला computer मेरे पास चाहे ना भी रहे ये वाला laptop मेरे पास चाहे ना भी रहे I can use it anywhere anytime by download it from the website of MS office Microsoft यही MS office 365 professional वैसी ही service है जब आप इसे upload कर दो आपको आपके browser की इस system की कोई ज़रूत नहीं है काव आपने इस system पे किया था upload क्या है यह हो सकता है OneDrive पे हो OneDrive पे हो और वहां से आप download करके पूरे files documents आप कहीं भी use कर सकते हो this is cloud application example of cloud application ठीक है समझ में आगए तीनों application आपको कौन-कौन से web installed web और hybrid जिसे हमने कहा cloud application cloud में दोनों के feature मिले हुए है app आपके system पे है data कहां server पे web में क्या है app भी उनका है आपको online ही जाके access करना है और data भी उनीके server पे जाके store होगा ठीक है यह आप कुछ download करते हो तो आपके system पे download होगा installed में क्या है no internet is required ठीक है वेब पे क्या है only internet के तुरूई access होगा cloud पे क्या हाइब्रेड है मतलब आपको infrastructure का भी इस्तेमाल करना है installed के भी सारे feature यूज़ करने और साथी साथ cloud की services का भी सवाल करना है cloud application ठीक है dropbox amazon की services सब आप इस्तेमाल कर सकते हो तीन टाइप के एप हो गए इनके differences आपको समझ में आगे एक बार पहले noting कर लो जो कुछ भी यहां से रह गया दैन विल मूब to the book and will do from there and then we'll move further whatever not in curlow then we'll move झाल होगे रिकोर्डिंग आपकी और रिपोर्ट सरी नोटिंग आपकी चल अब और बात करता हूँ थोड़ी सी और आगे चलते एक बाद फटा फटा अपनी बुक पे आईए और फिर मैं आपको कुछ कराता हूँ यांसे ठीक है एक बार ज़रा इस कॉंसेट को कंसॉलिडेट कर ले फिर बढ़ेंगे आगे ठीक है बिलकुल शॉट में सारी बाते मैंने कर दी है लिटरेचर वाइज कंसॉलिडेट करा रहा हूँ ध्यान रखना पढ़ते हुए जैसे मैं एक्स्प्लेइन कर रहा हूँ एक्जाम्पल्स दे रहा हूँ लाइव जो दिखा रहा हूँ उसको दिमाग में एकदम चिपका के रखना है बाकी सब बाते चलती रहेंगी और बु लिटरेंट मिसिंग थे वही टेक्निकल बात नहीं लिख पाए जिन्होंने रिवीजन नहीं किया था या क्लास को ढंग से सुना नहीं था सारी बाते क्लास से लिखी जा सकती है ठीक है और अपन लिख भी रहें और पढ़ भी रहें एप्लिकेशन सॉप्वेर बिलकुल मैं इसको समझने के लिए मैं आपको बेसिस दूँगा और इस बेसिस के लिए फॉर्मूला दूँगा उस फॉर्मूले से काम हो जाएगा अभी देखो ज़रा ध्यान से फॉर्मूला जला पहले नोट करो बाकी बाते सब करता हो जैसे उपर दिया आपको यूएस पी ओफ डोमेन लैंग्विज ठीक है यूएस पी ओफ डोमेन लैंग्विज आपको दिया था यहां पे कहां पे सेपरेट फ्रंट एंड बाकेंड क्यों चाहिए तो यूजर दूसरा इस पेसिलीजेशन थीसरा प्रेजेंटेशन डोमेन डोमेन की एक्सपर्टीज एंटीज और लास्ट बनेज लागविज ठीक है ऐसे ही यहां पे लेलो डिफाइन डिफाइन इंस्टोलेशन इंस्टोलेशन बाकेंड अस्टोलेशन map of dfd with example ठीक है example अपन सबसे last में लें अगर difference करने में difference create करने में best रहेगा तो define बोले तो सबसे पहला feature definition 1 तो यहां लो 1 ठीक है just mapping कर रहा हो then सारी बाते consolidate करूँगा दूसरा installation map installation बोले तो installation and maintenance to installation and maintenance to कहां होगी installation जड़ा बताना आप installed application का आपके machine पे होगी और web application का web server पे होगा बस इतनी सी major बात है बाकी बातें अभी मैं करता हूँ map M बोले तो mobile application mobile application so 3 A बोले तो accessibility and usage scale ठीक है accessibility 4 4 P बोले तो your performance ठीक है 5 5 D बोले तो data storage 6 क्या data storage 6 F बोले तो flexibility 7 7 7 8 बोले तो D data security data security 8 with example 9 number कहा है with example यह रहा 9 number last में example लगाने का ठीक है इससे आपको सारे basis मिल गए क्या बात में डिसकस करते हैं आपन अभी डिसकस करके ही आएं पहले एक बार ज़रा basis क्रिएट कर ले और ज़रा simply बात कर ले ते definition हम दे सकते हैं क्या क्या है web application एक एक करके installed application क्या है installed on the hard disk of the user कोई नहीं बात करी क्या है hard disk of the user computer simple और यह कहां होगा on web server कैसे use होगा browser and internet के द्वारा use होगा web application simple example क्या है यह रहे आपके सामने electronic spreadsheet using the Microsoft Excel word explorer mozilla google chrome safari windows itunes solitaire media player vlc player बहुत सारे example मैंने भी आपको दे दी दूसरा web application क्या है google dog google calendar google अभी आपको बताया था क्या process sigma google calculator web version of visual studio open office webmail online retail stores tripcard amazon www.online auctions wiki instant messaging services skype वगरब यह सारे web applications है facebook www.facebook.com facebook का app cloud application हो जाएगा जो आपके system पर installed है ठीक है जो हो की accounting quickbooks की accounting है तो वो cloud की service accounting की service बट जब वो आपके system पर install हो जाएगी cloud application क्योंकि उसमें जो भी आप accounting करते हो जो भी invoices वगरण जो भी generate करते हो जाके किसके server पर store होता है quickbooks या जो हो के ठीक है यह ध्यान रखना है आओ installation third number installation installation and maintenance desktop application have traditionally been limited by the hardware on which they are run पहला difference उसी system पर जहाँ वो रन होगा web applications using web browser in in effect a stand-in for a client and works with the resource available over the internet including storage and CPU processing power सारा कुछ कहां पे processing हो रही है online हो रही है through internet over the web server तो यह हम flexible है त्रीक है installed का है वहाँ पे है they must be developed installed की बात करो they must be developed for an installed on a particular operating system एक ही operating system पे होगा window excel यहाँ पे आप operating system free होके काम कर सकते हो this approach allows for thin client thin client ध्यान से सुनना client thin है आपको सारा कुछ रखने की जरूरत नहीं है provide access to complex application delivered from a centralized infrastructure web server maintenance and updating of the software may take a lot of time and effort आपको एक MS Office upload करना है update करना है window update करना है time लगता है आप करते हो यह आपका जो आपने security software ले रखा है total security quick hill की update करते हो यहाँ पे maintenance आपकी tension नहीं है क्योंकि वो web server वाला वो खुदी कर रहा है तो वहाँ पे easy है map पे आते हैं M बोले तो mobile application से पहले इस पे आते हैं using the software through mobile application is difficult in this case obviously mobile application is installed but इसका application mobile पे use किया जा सकता है 24 into 7 जैसे कि वो cloud application further बनाया जा सकता है extension किया जा सकता है data map of dfd डी बोले तो data storage data is physically stored in the premise of the user कहां होगा data user के पास होगा उसी device पे होगा जहांकि installed application है यहां पे कहां होगा user server web server बोल सकते क्या वहां होगा number two F F बोले तो flexibility installed application में flexibility होगी क्या नहीं होगी rigidity होगी जिस system पे आपने लगाया है बनाया है वहीं जाना पड़ेगा installed application shall have more flexibility and control as compared to web application sorry यहां पे एक mistake हुई data storage के मामले में यहां पे flexibility होगी usability के मामले में इसको access करने के मामले में web server की flexibility ज्यादा होगी यह rigid होगा उस case में बट जब हमें अपने तरीके से काम करने हो कैसे हमें execute करना है अपने services को वो हमारे control में होगा user के लिए for user this will be flexible and this will not be that flexible because इसका control किस के पास है किसी flip card के पास है या किसी Microsoft के पास है उसका control हमारे पास या have the full physical control over the data and they can ensure that it is not accessed without proper access web application online है तो हमेशा exposed to risk है data security is a big challenge यह हमने cloud computing में भी पड़ा था तभी हमने hybrid cloud client hybrid cloud की services hybrid cloud use किया था same here next map of dfd with example example आपने कर लिया कोई रह गया accessibility and usage application desktop applications are confined to a physical location and hence have usability constraint यह वाली बात है accessibility का constant रहेगा क्योंकि यह single location पे है यह मेरे premise पे है तो मैं जब यहां होंगा तभी से use कर सकता हूँ इसके साथ ऐसा नहीं है यह किसी server पे है किसी web server पे है मैं जहां मर्जी हूँ वहां से इसे access कर सकता हूँ किसी भी device से access उस website पे जाके कर सकता हूँ ठीक है done examples हमने कर लिए बहुत सारे this was it cloud-based applications what is cloud-based application मैंने का यह hybrid cloud application और cloud app is a software program where cloud-based and local component work together क्या कहा मैंने cloud का cloud CSP की service और मेरे hard disk मेरा hard disk मेरा system यह दोनों मिल के काम करते हैं यह दोनों मिल के काम करते हैं वो cloud थीक है this model relies on remote server from for processing logic that is access through a web browser with a continual internet connection processing कहा हो रही है cloud service provider के इसके पार्ट पर हो रही है cloud-based application टास्क में income pass mail file storage sharing order entry inventory management word processing customer relationship management data collection financial accounting feature etc जो हो quickbooks का मैंने आपको example दिया जितने भी cloud की services आपने पढ़ी है वो सब के apps होते हैं वो सारे इसकी category में आएंगे जैसे मैंने कहा linkedin मैंने instagram का app दिखाया boom rank jometo salesforce dropbox nexuit जोहो quickbooks और भी बहुत सारे ठीक है सारे इनके features क्या है बहुत small feature है छोटे-छोटे storage बताइए storage कहां होगी cloud के infrastructure पर होगी first feature number two support for different user requirement data backup अलग-अलग क्योंकि यहां पर services है कैसी sas pass तो जैसा support आपको चीए वैसा मिलेगा desktop as a service security as a service network as a service infrastructure as a service the kind of services you want it will provide very simple number three can be used from web browser built-in apps installed on internet connected device जैसे मैंने अभी Instagram आपको दिखाया और भी बहुत सारे ऐसे apps आप कर सकते हो mobile phones पर desktop पर system पर install कर लेते हैं can be used to access a wider range of services such as on-demand computing cycle storage on-demand services application development platform पूरा का पूरा ऐसा नहीं लग रहा cloud computing यहां पर इस app यह cloud computing वाला app है ठीक है वो सारी बाते यहां पर हो रही है storage कहा cloud service provider के end पर ठीक है services कौन कौन सी जितनी भी cloud की services है use कैसे करेंगे web browser के थुरू और applications क्या-क्या होंगे कोई भी storage के accounting के security के और सारा कैसा होगा on-demand होगा as and when required ठीक है a system of maintaining okay that's it ठीक है एक छोटा सा break लेंगे यहां पर 10 minutes का और break के बाद हपन करेंगे ERP बिल्कुल बिल्कुल एक जितना session अभी किया है इतना ही लंबा session होगा उसमें अपन ERP करेंगे second part integrated non integrated accounting systems and ERP and systems and उसके features उसके modules और इसके लिए जरूरी एक छोटी सी बात में करना चाता हूँ आपको शायद ध्यान भी होगा access control हमने last class में कर लिया था आपको बिल्कुल clear है वो यहां के लिए भी जरूरी है आपको एक चीज बताई थी मैंने यह भी आपको precondition लखना है ERP पढ़ते हुए आपको process पढ़ाते से हुए modules की चर्चा करी थी क्या मैंने याद है modules के बारे में बोला था क्या कोई BPM पढ़ाया था क्या business process management और इसको जब हम एक software की मदद से run करते तो इसको बताया था क्या कि इसे हम BPMS कहते हैं और क्या मैंने आपको बताया था क्या कि एक organization एक business system के अंदर एक business system के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे BPMS होते हैं बहुत सारे modules होते हैं बताया था क्या आपको एक comprehensive diagram आपको बताया था क्या पूरा system का diagram बना के दिखाया था क्या आपको from idea to profit conversion into dividend बतब सारा profit का distribution into dividend यादोगा आपको पूरा एक पूरा पूरा एक चार्ट कराके दिया था इसे पूरा एक चार्ट कराके दिया था पूरे business system का back of the mind में आपको कुछ नहीं बस वो चार्ट दिमाग में रखना है और फिर शुरू करेंगे हम इस break के बाद ERP क्या Enterprise Resource Plugin बस इतने सी बाद आपको note करनी है और फिर उसके बाद इबाद तयार करना है for the next break इतने की बाद स्वार करना है झाल झाल